Hello everyone, welcome to our channel Ruhi kids learning. आज की वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी क्लास फर्स्ट मैथ सिलेबस। यहाँ पे सारे टॉपिक को मैं एग्जाम्पल के थ्रू एक्सप्लेन करूंगी, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टॉपिक है नंबर्स। बच्चों को क्लास वन में वन से लेकर फाइव हंड्रेड तक नंबर्स लिखना और पढ़ना सिखाया जाता है। देन काउंटिंग, फॉरवर्ड काउंटिंग बच्चों को सिखाते हैं वन से लेकर फाइव हंड्रेड तक। फिर बैकवर्ड काउंटिंग फाइव हंड्रेड से वन तक सिखाया जाता है। जैसे वन हंड्रेड ट्वेंटी का बैकवर्ड हो जाएगा वन हंड्रेड नाइनटीन, फिर one hundred eighteen, one hundred seventeen, one hundred sixteen, one hundred fifteen और one hundred fourteen. Then before, after, between. बच्चों को नंबर्स फॉरवर्ड काउंटिंग और बैकवर्ड काउंटिंग सिखाने के बाद बिफोर, आफ्टर और बिटवीन नंबर सिखाया जाता है। जैसे यहाँ पे हंड्रेड है, हंड्रेड का बिफोर क्या होता है? Ninety nine, one twenty one, one twenty one का आफ्टर क्या होता है? वन ट्वेंटी टू, ये वन थर्टी टू बीच में मिसिंग नंबर है तो क्या हो जाएगा? One thirty three. One thirty two और वन थर्टी फोर का बिटवीन नंबर क्या होता है? वन थर्टी थ्री। इस तरह से बच्चों को बिफोर, आफ्टर और बिटवीन का कंसेप्ट समझाया जाता है। देन नेक्स्ट है comparing number, greater than, less than और इक्वल टू। बच्चों को क्लास वन में कंपेयरिंग नंबर सिखाया जाता है। जैसे यहाँ पे वन हंड्रेड इलेवन और वन हंड्रेड एट्टी वन में कौन बड़ा है? वन हंड्रेड एट्टी वन और छोटा है वन हंड्रेड इलेवन, तो क्या हो जाएगा? One hundred eleven less than one hundred eighty one. फिर यहाँ पे है one hundred twenty five, one hundred twenty five, तो दोनों क्या हो जाएगा? इक्वल, क्योंकि दोनों सेम नंबर है। और यहाँ पे है वन हंड्रेड थर्टी और वन हंड्रेड टेन, तो दोनों में बड़ा कौन है? वन हंड्रेड थर्टी, तो क्या हो जाएगा? One hundred thirty greater than one hundred ten. Now next is ascending and descending order. बच्चों को असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर के बारे में समझाया जाता है। असेंडिंग ऑर्डर में क्या होता है? जो नंबर सबसे छोटा होता है उसे पहले लिखते हैं और जो नंबर बड़ा होता है उसे बाद में लिखते हैं। जैसे यहाँ पे sixteen, ten, thirty five, twenty nine है, तो सब में टेन छोटा है तो सबसे पहले लिखेंगे, सिक्सटीन उसके बाद लिखेंगे, फिर ट्वेंटी नाइन लिखेंगे, फिर थर्टी फाइव लिखेंगे। ये सब में थर्टी फाइव बड़ा है तो इसे सबसे बाद में लिखेंगे। डिसेंडिंग ऑर्डर में क्या होता है, जो नंबर सबसे बड़ा होता है उसे पहले लिखते हैं और जो नंबर सबसे छोटा रहता है उसे सबसे बाद में लिखते हैं। जैसे twenty nine, ninety five, sixty, forty four, तो सबसे बड़ा है इसे पहले लिखेंगे, फिर सिक्सटी, फिर फोर्टी फोर, सबसे छोटा ट्वेंटी नाइन है तो इसे बाद में लिखेंगे। Now next is numbers name. बच्चों को क्लास वन में वन से लेकर टू हंड्रेड तक नंबर्स नेम सिखाए जाते हैं। जैसे वन हंड्रेड टेन तो कैसे लिखेंगे, O N E one, H U N D R E D hundred ten. Then next is addition and subtraction. बच्चों को एडिशन और सब्ट्रैक्शन लाइंस की हेल्प से सिखाया जाता है। जैसे लाइन की हेल्प से कैसे सिखाएंगे, इस तरह से बच्चों को लाइन दे दी जाती है और एट प्लस टू ऐड करना है तो कैसे करेंगे, सबसे पहले एट पे जंप करेंगे और फिर टू और ऐड करेंगे, कितने पे आएगा टेन। सब्ट्रैक्शन भी सिखाते हैं। सब्ट्रैक्शन कैसे करेंगे, जैसे यहाँ से एट पे जाएंगे और सिक्स माइनस करेंगे, one two three four five six, कितने पे आया टू पे, तो यहाँ टू हो जाएगा। Now next word problem addition and subtraction बच्चों को सिखाया जाता है। तो वर्ड प्रॉब्लम एडिशन क्या होता है, तो बच्चों को बताते हैं आपके पास फाइव टॉफ़ी था और किसी ने थ्री और दे दिया तो कितने हो जाएगा एट। सब्ट्रैक्शन कैसे सिखाते हैं, आपके पास फाइव पेन्स था और किसी ने थ्री ले लिया तो कितने बचेंगे टू। इस तरह से बच्चों को word problem addition and subtraction सिखाया जाता है। Now next is table. बच्चों को वन से लेकर टेन तक क्लास वन में टेबल सिखाया जाता है। टेबल सिखाने के बाद मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन बच्चों को सिखाते हैं। मल्टीप्लिकेशन बच्चों को कैसे सिखाते हैं, जैसे यहाँ पे टू और थ्री है तो मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स।
यहाँ फोर और टू है, टू फोर जा कितना होता है? एट। डिवीजन कैसे बच्चों को सिखाते हैं? जैसे यहाँ टू है और एट है, तो टू का टेबल कितनी बार पढ़ेंगे कि एट आएगा, तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर are eight. तो यहाँ फोर लिखेंगे और यहाँ एट लिखेंगे। नाउ नेक्स्ट इज पैटर्न्स. बच्चों को पैटर्न्स स्किप काउंटिंग के थ्रू सिखाया जाता है। जैसे टू फोर सिक्स, तो कितना स्किप हो रहा है? टू, तो आगे कितना हो जाएगा? एट, फिर टेन, यहाँ पे क्या होगा? थ्री सिक्स, तो थ्री टाइम स्किप हुआ, यहाँ नाइन है, फिर क्या हो जाएगा? ट्वेल्व और फिफ्टीन। इस तरह से बच्चों को पैटर्न सिखाया जाता है स्किप काउंटिंग के through. Now next is tens and one concept through abacus. बच्चों को टेंस एंड वंस का कंसेप्ट अबाकस के थ्रू सिखाया जाता है। जैसे यहाँ इस तरह से बच्चों को दिया हुआ रहता है। टेंस में देखेंगे कितना है, वन टू थ्री फोर, तो फोर टेंस है तो यहाँ फोर लिखेंगे। वंस कितने हैं? One two three, three ones, तो फोर और थ्री, फोर टेंस और थ्री वंस मिला के कितना होता है? Forty three. फिर है टाइम। बच्चों को टाइम के बारे में बताया जाता है, बिल्कुल सिंपल, सिर्फ आवर्स के बारे में बताते हैं, मिनट्स के बारे में बाद में बताया जाता है। जैसे टू ओ क्लॉक हो गए, सिक्स ओ क्लॉक हो गए, इस तरह से समझाया जाता है। और टाइम में बच्चों को ये भी समझाते हैं, सिक्सटी सेकेंड्स में वन मिनट होता है, सिक्सटी मिनट्स में वन आवर होता है। फिर है कैलेंडर, मंथ्स और डेज के बारे में बच्चों को बताया जाता है। जैसे मंथ कितने होते हैं? ट्वेल्व। और कैलेंडर देखना भी उन्हें सिखाते हैं कौन से मंथ में कितने डेज होते हैं। फिर डेज, डेज सेवन होता है, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और सैटरडे। फिर है मनी। बच्चों को मनी के बारे में बताया जाता है, जैसे one rupees, two rupees, five rupees, ten rupees, इस तरह से। ये था class first math syllabus. I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.